रोग तो बहुत छोटी चीज़ है, भयंकर से भयंकर रोग भी अवश्य ठीक हो जाते हैं, लेकिन हम वह काम करना नहीं चाहते। हम, हमें विश्वास ही नहीं होता। शरीर के जो रोग हैं, वह मानसिक स्थिति से प्राप्त होते हैं और जिसकी मानसिक स्थिति ठीक है, उसको कोई रोग होता ही नहीं है। लेकिन संत हमें समझाते हैं कि अगर आप अपनी मानसिक स्थिति ठीक कर लें तो आपके अंदर जो रोग हैं, वह ठीक हो जाएँगे और आगे कोई रोग होगा ही नहीं। लेकिन आप करना नहीं चाहते हैं, क्या करना है, ये बड़े ध्यान से सुने आप। आपने केवल और केवल भगवान नाम जप सुमरन भजन कीर्तन करना है और कुछ नहीं करना है। लेकिन करना कैसे है? विश्वास के साथ, निरंतरता और एकाग्रता के साथ। अगर आपने इस, ये तीन प्रकार से जिस तरह से आप भजन, ध्यान, नाम, संकीर्तन करेंगे, सत्संग सुनेंगे, तो हम आपको विश्वास दिलाते हैं जितने परसेंटेज में आप यह करते चले जाएँगे, धीरे धीरे बढ़ते चलाए चले जाएँगे। अगर आपके अंदर बीमारियाँ बहुत अधिक हैं तो जितनी परसेंटेज में आप भजन ध्यान कीर्तन करेंगे, सुमरन करेंगे और विश्वास निरंतरता एकाग्रता से करेंगे, हम आपको बार बार समझा रहे हैं, तो धीरे धीरे आपके अंदर जो रोग हैं वह ठीक होते चले जाएँगे। और एक स्थिति ऐसी आएगी जब आप ध्यान और सुमरन की चरम सीमा में प्रवेश कर जाएँगे तो आपके सारे रोग खत्म हो जाएँगे और एक समय ऐसा आएगा कि आपको फिर कोई रोग होगा नहीं, क्योंकि आपका मन पूरी तरह से नाम जप में जुड़ जाएगा, सुमरन में जुड़ जाएगा, ध्यान में जुड़ जाएगा, तो बीमारी आपके पास फटक नहीं सकती हैं, आपको छू नहीं सकती हैं और जो हैं आपके अंदर वह रह नहीं सकती हैं। तो प्यारे भक्तों, आप यह काम करें जो हम बता रहे हैं, भयंकर से भयंकर रोग ठीक हो जाएगा आपका और आपको जीवन में कोई रोग होगा नहीं, इसमें कोई संदेह नहीं है। अर्जी हमारी है, मर्जी आपकी है। अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय श्री राम।